HP एडेसिव्स उन्नीस सौ सतासी में इस कंपनी की शुरुआत हुई थी एचपी इंटरनेशनल के नाम से। पीवीसी सॉल्वेंट सीमेंट बनाने की देश की ये दिग्गज कंपनी है, है ना। अलग अलग तरह के प्रोडक्ट्स बनाती है जो थोड़े मुश्किल है मेरे लिए जानना समझना। टेक्निकल प्रोडक्ट्स हैं, पीवीसी, सीपीवीसी, यूपीवीसी, इस तरह के प्रोडक्ट्स बनाती है। दिल्ली, कोलकाता, बैंगलोर, इंदौर, ये चार जगह इनके डिपो हैं। 750 से ज़्यादा कंपनी के हैं डिस्ट्रीब्यूटर्स और 50,000 से ज़्यादा डीलर्स के साथ करती है कंपनी कारोबार। पहले इश्यू की जानकारी दे दूं, कल खुल चुका है, कल बंद होगा, तीन दिन का इश्यू है, जाहिर सी बात है। 50 शेयरों के लोट में आप कर सकते हैं एप्लीकेशन। फ्रेश इश्यू 113 करोड़ का है और साढ़े बारह, बारह करोड़ राउंड फिगर में मान लीजिए ऑफर फॉर सेल है इस इश्यू का। तो कुल मिलाकर साइज है 125 करोड़ के आसपास की, मार्केट कैप है 500 करोड़ का। और इश्यू के ऊपरी बैंड पर जो अगर मार्केट कैप देखें 1800 1850 करोड़ के आसपास का मार्केट कैप इस कंपनी का निकल कर आता है। तो छोटी मार्केट कैप की कंपनी, छोटी इश्यू साइज की कंपनी ये आप कह सकते हैं इस वक्त। माफ कीजिए, 1800 करोड़, ये 1.8 करोड़ इश्यू है, शेयर्स इश्यू किए जा रहे हैं, 500 करोड़ का मार्केट कैप है जो इस कंपनी का। आइए स्वागत करते हैं कंपनी के एमडी करण मोटवानी साहब हमारे साथ कार्यक्रम में शामिल हो रहे हैं, जो NM institute of management studies Mumbai से बैचलर्स की डिग्री ले चुके हैं मैनेजमेंट स्टडीज में। एसपी जैन इंस्टीट्यूट से आपने पोस्ट ग्रेजुएशन मैनेजमेंट प्रोग्राम भी किया है और कंपनी की स्ट्रेटजी और विजन लागू करने में करण मोटवानी साहब की सबसे इंपॉर्टेंट रोल है। मोटवानी साहब बहुत बहुत स्वागत है, धन्यवाद Zee Business के लिए आपने समय दिया। सबसे पहले तो ये बताइए सर, ये एमबीए वगैरह ये सारी पढ़ाई की आपने एनएम कॉलेज से, एसपी जैन से, और उसके बाद कहाँ इस बिजनेस में आ गए?
Thank you sir.
फैमिली बिजनेस था या आपने ही शुरुआत की है?
नहीं सर, फैमिली बिजनेस था।
हाँ हाँ,
जैसे आपने कहा 1979 से है तो फैमिली बिजनेस है और पिताजी और माताजी ने शुरू किया था। इनफैक्ट माताजी ने शुरू किया था और वो आज भी चेयरमैन और पूरी तरह एक्टिव है और वही चलाती है और हम सब उन्हीं के लिए काम करते हैं।
अच्छा, अरे तो उन, उन, उनसे भी मुलाकात करवा दी थी आपके साथ, उनका भी इंटरव्यू होता, कोई बात नहीं, लिस्टिंग पर उन, आ, कोशिश करिएगा। लेकिन अभी ये बताइए एग्जैक्टली आपकी कंपनी करती क्या है, किस तरह के प्रोडक्ट्स बनाती है, कहाँ काम आते हैं, जरा इसके बारे में, बिजनेस मॉडल के बारे में समझाइए।
जी सर, बेसिकली हमारा बिजनेस मॉडल, हम एक multi product adhesive and sealants company है। एडेसिव की अलग अलग वर्टिकल वैरायटीज बनाते हैं जिसमें अलग अलग एप्लीकेशंस के हर वैरायटी को यूज किया जाता है। हमारा सबसे पुराना और सबसे बड़ा प्रोडक्ट कैटेगरी है सॉल्वेंट सीमेंट, जिसमें पीवीसी, यूपीवीसी, सीपीवीसी आता है, जो मेजोरिटेटिवली प्लम्बिंग और एग्रीकल्चर एप्लीकेशंस में आता है। इसमें हमारी स्पेशलाइजेशन ज्यादा सीपीवीसी की तरफ है, तो हम सीपीवीसी के साथ प्लम्बिंग एप्लीकेशन को काफी हद तक केटर करते हैं और क्रिसिल के अनुसार हमारी 16% मार्केट शेयर है इस प्रोडक्ट कैटेगरी में।
बाकी जो तीन कैटेगरीज है, जो है सिलिकॉन सीलेंट, जिसमें हम देश के कुछ ही चुनिंदा मैन्युफैक्चरर्स में से एक है, जो बहुत सारे लोग नहीं बनाते हैं। हाईली टेक्निकल प्रोडक्ट है ये। Sealant application, glazing, door windows, what you call gap filling, ये सब एप्लीकेशन कंस्ट्रक्शन एप्लीकेशन में बहुत uh, उपयोगी साबित होते हैं। और uh, इसमें हमारी uh, हमने सिर्फ दो साल पहले ही शुरू किया है, बट काफी हमें एक्सेप्टेंस मिली है मार्केट से और अच्छा ट्रैक्शन दिख रहा है आने वाले समय में।
तो आपके जी जी करण जी, तो आपके खुद के प्लांट्स हैं या फिर आप कहीं जॉब वर्क करके बनवाते हैं?
बाकी तो प्रोडक्ट्स नहीं नहीं, हमारे सारे प्रोडक्शन यूनिट है, पूरा प्रोडक्शन यूनिट हमारा खालापुर मुंबई के पास ही है और हम सारे प्रोडक्ट खुद ही बनाते हैं।
हम्म
हमारे पूरे बास्केट में सिर्फ बहुत छोटा परसेंटेज है, अबाउट पांच दस परसेंट का, जो हम कुछ स्पेशलाइज्ड आइटम बाहर से खरीदते हैं, बट वो एडहेसिव नहीं है, वो टेप्स हो गए या बॉल वॉल्स हो गए, ये आइटम हम बाहर से खरीदते हैं। बाकी जो नाइन्टी परसेंट से ज्यादा हमारे जो माल हमारा बिकता है वो हमारा इन हाउस मैन्युफैक्चर्ड होता है।
अच्छा, आप जो कह रहे हैं कि सॉल्वेंट सीमेंट, अगर मैं हिंदी में मतलब उसको करूँ तो घुल जाने वाली सीमेंट, मतलब जो कुछ भी अगर आप रियल एस्टेट में या कुछ मकान वकान बना रहे हैं या कुछ इस तरह का कोई कंस्ट्रक्शन का काम कर रहे हैं, तो उसमें क्या इस, ये प्रोडक्ट इस तरह के इस्तेमाल होते हैं कि कहीं दो प्रोडक्ट्स को चिपकाने के काम में आते हैं? कि मतलब मैं एग्जैक्टली अभी तक समझ नहीं पाया प्रोडक्ट क्या है।
बिल्कुल बिल्कुल सर, आप आप मार्केट में काफी समय से हैं और आपके घर में जितने भी पाइप्स लगते हैं आजकल सब पीवीसी या सीपीवीसी के पाइप होते हैं।
जी, राइट,
गर्म पानी के लिए सीपीवीसी का और ठंडे पानी के लिए पीवीसी का।
करेक्ट,
तो उसी उसी को जोड़ने के लिए उसमें बहुत सारे एंगल्स, फिटिंग्स होती है अलग अलग तरीके की, तो उन्हें जोड़ने के लिए, और पाइप भी सिर्फ तीन ही मीटर के आते हैं, तो पूरे बाथरूम को जब कवर करना होता है, अलग अलग जगहों पे पानी का पॉइंट देना होता है, तो उसको लाने के लिए पाइप्स लगते हैं, उनको जोड़ने के लिए हमें सॉल्वेंट सीमेंट की आवश्यकता लगती है।
बहुत बढ़िया, अब समझ में आ गया एग्जैक्टली क्या प्रोडक्ट्स हैं। अब सर दूसरी चीज बताइए, 113 करोड़ रुपए का इश्यू है, इस पैसे का इस्तेमाल कैसे करेंगे सर?
सर, जैसे हमने अपने इशू में बताया है, ट्वेंटी फाइव पॉइंट फाइव करोड़ का कैपेक्स होने वाला है, जो हमारे नए प्रोडक्ट लॉन्च होंगे एडेसिव सीलेंट कैटेगरी में उसके लिए, और कुछ हमारी एग्जिस्टिंग कैपेसिटीज कुछ प्रोडक्ट्स की बढ़ाने के लिए। पचास करोड़ हमारा बिजनेस जो है वो काफी हाई रोटा बिजनेस है, जो रिटर्न ऑन टर्नओवर एसेट्स काफी अच्छे होते हैं, तो कैपेक्स की जिम्मेदार कैपेक्स की जरूरत लिमिटेड है और उससे ज्यादा हमें जरूरत होती है वर्किंग कैपिटल की, क्योंकि सारे रॉ मटेरियल्स और सब के लिए हमें एडवांस में प्लानिंग, बुकिंग और परचेजिंग करनी होती है। तो वर्किंग कैपिटल की जरूरत के लिए हमने पचास करोड़ रखे हैं और बाकी इश्यू एक्सपेंसेस और दूसरे खर्च निकालने के बाद हमारा जीसीपी है जनरल कॉर्पोरेट पर्पस के लिए।
हम्म, अच्छा आ, सर, आपके रेवेन्यू तो लगातार बढ़ रहे हैं पिछले तीन साल के जो मेरे पास डेटा है, लेकिन ऑपरेटिंग लेवल पर प्रॉफिट कभी ऊपर कभी नीचे, मार्जिन कभी ऊपर कभी नीचे होते हैं अदर इनकम या खर्चों की वजह से। तो एक अंदाजा दे कि किस लेवल के मार्जिन पर कंपनी काम करेगी और किस लेवल पर ये स्टेबल हो सकते हैं।
सर, काफी सालों से हमारे मार्जिन्स 35% ग्रॉस लेवल पे रहे हैं और ये साल को छोड़ के जो फर्स्ट दो महीने, दो क्वार्टर्स को छोड़ के हमारा वापस 35% का टारगेट रहेगा ग्रॉस प्रॉफिट लेवल पे, और उसी चीज को हम नीचे भी उसका इम्पैक्ट आपको दिखता रहेगा।
हम्म
जो एक साल में जो थोड़ा मार्जिन कम हुआ था उसका कारण एक एक्सेप्शनल आइटम था, जो एक 2012 से 2015 का एक इशू मैटर था, उसको हमने रिजॉल्व कर दिया था। तो उस कारणवश एफ वाई ट्वेंटी में हमें उसका इम्पैक्ट लगा था, बट उसके सिवाय company has always been profitable and will continue to remain profitable. In fact मैं ये कह सकता हूं कि जैसे हमारा बेस बढ़ता जाएगा, ऑपरेटिंग लेवरेज किक इन होगा, तो हमारे मार्जिन्स और बेहतर होने चाहिए over a long term.
Okay, चलिए, तो मार्जिन्स मजबूत रहेंगे, बेहतर रहेंगे। अच्छा मोटवानी साहब, एक चीज और बताएं कि जो मैं आपका कैपेसिटी यूटिलाइजेशन देख रहा था वो थोड़ा कम है, अभी भी मतलब हंड्रेड परसेंट कैपेसिटी पे आपकी कंपनी काम नहीं कर रही, फिर भी आप कैपेक्स कर रहे हैं, और इसकी क्या खास वजह सर?
सर, हम कंज्यूमर कंपनी है।
हम्म
आप uh, कभी भी हमारा प्रोडक्ट जो हमारे बायर्स हैं, प्लम्बर, कारपेंटर हो गए, वो रुकते नहीं है और uh, थोड़ा बहुत वीकली मंथली स्पाइक आता है। कोई भी एडेसिव कंपनी प्रिफर करती है कि वो 75 टू 80% के यूटिलाइजेशन पे ही काम करे। तो इसी वजह से हम कह सकते हैं कि डिमांड को केटर करने के लिए, सीजनैलिटी को केटर करने के लिए जब कुछ टाइम, कुछ हफ्ते हमें स्पाइक्स दिखते हैं, हम लोगों को कह नहीं सकते कि आप अगले हफ्ते आइए हमारा माल लेने, अगले हफ्ते मिलेगा। तो इसलिए 100% पे कोई एडेसिव कंपनी काम नहीं करना चाहती। वो एक कंज्यूमर कंपनी है, वो कंज्यूमर को पूरी तरह सेटिस्फाई करने के लिए हम थोड़ी सी स्पेयर कैपेसिटी रखते ही हैं। और जो मेरे कैपेक्स की बात करूंगा तो मेरे कुछ प्रोडक्ट्स हैं जो अभी 90% तक पे भी चल रहे हैं, जिसपे ऑलरेडी कैपेक्स चालू हो गया है और, और भी बढ़ेगा। बाकी हम नए कैपेक्स के लिए हम मेहनत कर रहे हैं, जो नए प्रोडक्ट्स हम लॉन्च करने वाले हैं आने वाले सालों में।
हम्म ठीक बात है, तो कुछ नए प्रोडक्ट्स भी आएंगे, कैपेसिटी भी बढ़ेगी और कैपेसिटी यूटिलाइजेशन भी। मोटवानी साहब, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, हमारे लिए समय दिया और आपने अपने IPO के लिए बातचीत की हमारे दर्शकों से।
Thank you sir, thank you, आपको धन्यवाद।
आ, पहले दिन, अच्छा पहले दिन आपका इश्यू ढाई गुना भर गया,
तीन, साढ़े तीन गुना।
साढ़े तीन गुना। कैसा फील कर रहे हैं सर? आजकल तो मतलब तीन तीन दिन बाद भी बड़े बड़े IPO पूरे भर नहीं पाते हैं, आपके पहले दिन इतना भर गया तो कैसा फील हो रहा है?
सर, ऑनेस्टली IPO ज्यादा या कम भरने से मतलब मैं ज्यादा फोकस बिजनेस पे रखना चाहता हूँ, क्योंकि लॉन्ग टर्म वैल्यू सिर्फ बिजनेस से आएगी, तो IPO से ज्यादा हमारा फोकस बिजनेस की तरफ है। IPO तो हमारे बैंकर्स और जो फाइनेंस की टीम है वो हैंडल करती है। मेरे, मेरा काम है बिजनेस संभालना और बिजनेस को बढ़ाना, और इसी पे मेरा पूरा ध्यान रहेगा।
वेरी नाइस, वैसे वेरी नाइस। वैसे भी कितना भी भरे, वैसे तो आपके 113 करोड़ ही आने, <laughs> राइट, सौ गुना भरे चाहे एक गुना भरे, सो बिल्कुल आपने सही कहा, बिजनेस संभालना मेजर फोकस होना चाहिए। धन्यवाद करण जी, वक्त दिया आपने और अपने IPO पे बात की और आपके IPO के लिए बहुत सारी शुभकामनाएं। वैसे वैसे अब जरूरत नहीं है चूंकि इतना भर चुका है, लेकिन फिर भी हमारी तरफ से शुभकामनाएं सर।
आपसे बात की बहुत कुछ मैं फिर भी लोगों को कहूंगा कि जोर शोर से भरिए, ओके, जरूर सबका फायदा होगा।
जरूर, डेफिनेटली, धन्यवाद।